तो आदाब नमस्कार गुड इबनिंग एक बार फिर आप तमाम लोगों का स्वागत है आज की क्राइम तक की कहानी में और आज की कहानी जिसकी चुके इदर बीच में बहुत सारी चीज़ें चल रहे थी इंडिया पाकिस्तान सर्जिकल स्ट्राइक पुलवामा हमला तो एक कहानी आपको सुनाई थी जिसमें एक जो प्लेन था इसराहील का जिसको हाईजक करके और यूगांडा की सर्जमीन पर ले जाया गया था पिर उसका कैसे रिस्क्यो अपरेशन हुआ तब थोड़ा सा मैं जिक्र किया था आपको ईदी अमीन के बारे में लेकिन आज पू मतब जिसकी कहानी सुनकर जो बड़े से बड़े हिम्मत वाले भी हैं उनकी भी रूप काप उठें क्योंकि ये दुनिया का पहला ऐसा राश्च्पती अपने देश का एक राश्चत ध्यक्स था जिसके साथ आदम खोर का भी तमगा लगा कहा गया कि इनसानों के मास खाता ह इसके लावा इल्जाम ये भी है कि इदी अमीन ने करीब करीब उसके सर पर छे लाख लोगों के कतल का इल्जाम है उसने जब तक हुकुमत की तो जिसने भी जरा सी बगावत की उसको उसने जीने नहीं दिया और ये कहा जाता है कि इदी अमीन क्या है और उसकी सेना के हाथ तो करीब 6 लाख लोग मारे गए इडियमीन की एक हिंदुस्तान के साथ में बड़ी नफरत की कहानी है और वहां पर अच्छे खासे तादाद में हिंदुस्तानी जाते थे यूगांडा में और एक दिन उसने अचानक एलान कर दिया था कि 90 दिन के अंदर अंदर जितने हिंद पूंजी सब छोड़कर सिर्फ दो सूट केस लेकर जाना है तब प्रेमिस्टा इंद्रा गांदी थी उन्होंने कोशिश भी की थी लेकिन वो सनकी तानाशाह था उसने सुना नहीं अफरीका का हिटलर भी उसे कहा जाता था और कहा जाता था कि ऐसी कोई सुभा नहीं होती थी ऐसा कोई दिन नहीं होता था जब एदी अमीन के युगांडा में सड़कों पर खून ना बहता हो और उसने करीब आट साल तक युगांडा में शासन किया लेकिन जिस तरीके से उसने सब कुछ खून खराबा किया उसे कोई रोकने वाला नहीं था और उसके पीछे एक खास वज़ा ये भी थी कि अरब मुलकों के साथ उसकी दोस्ती थी खास तोर पर करिनल गदाफी उसका खास दोस्त हुआ करता था और करिनल गदाफी के दम पर भी उसने बहुत कुछ जिल्म ढ़ाए अब इदी अमीन की शुरुवात और इदी अमीन का राइज और इदी अमीन का फॉल जो इदी अमीन के बारे में कहते हैं कि एक तो आदम खोर जो उसके साथ ये लगा शब्द है एक्चुली उसकी एक वज़ा ये भी थी कि इदी अमीन की जो कत काया और काठी थी ये छे फिट चार इंच लंबा था इसका पूरा शरीर ही एकदम राक्षर जैसा था थुल थुला मोटा और इसका वेट उस वक्त वख वन सिक्स्टी केजी था एक-सो-शाथ किलो चे फुट चार इंच हाईट एक-सो-शाथ किलो वेट और ये सेना उस वक्त वहाँ पे जो बिरिटिश तमाम और ये लोग थे उस से पहले जो शासन करते थे लेकिन तब वहाँ पे यूगंडा में एक अपनी सरकार थी और उस सरकार में सेना में बतौर खानसामा इदी अमीन काम करता था और वहाँ के आर्मी में था खानसामा के तौर पे काम करता था लेकिन खानसामा के साथ आदमी में काम करने के साथ जो इसकी तरक्की हुई उसकी एक वज़ा दूसरी थी चुकिके इसकी कत काथी 6.4 इंच लंबा, 160 किलो का बेट यह बॉक्सर बहुत अच्छा था और इसने सेना में रहते वे बॉक्सिंग चैंपियंशिप में हिस्सा लेना शुरू किया और उस वक्त कहते हैं कि 9 साल तक लगातार यह युगांडा का नेशनल बॉक्सिंग चैंपियन रहा कोई इसको हरा नहीं पाया और इस national boxing champion को जीतने की वज़ा से लगातार उसकी सेना में तरक्की भी होती गई और धीरे धीरे वो तरक्की करता गया जो ओपर के अफसर थ है उनका भरोसा जीता गया जो सरकार थी उनका भरोसा जीता गया और आकिर 1965 में 1965 में आते आते वो यूगांडा की आर्मी का जनरल बन गया और अब उसके पास तमाम पावर सटा सब कुछ थी लेकिन अब उसकी नदर यूगांडा की गद्धी पर थी और तब उस वक्त जो प्राइमिस्टर थे यूगांडा के वो थे मिल्टन ओबोटे मिल्टन ओबोटे इदी अमीन पर बड़ा टरस्ट करते थे और वही थे जिन्नोंने इसको जनरल भी बनाया था और इसकी एक तो मकबूलियत ये फेमस था चुके बॉक्सिंग चैंपियन लगा था नौ साल तक रहा तो उसकी वज़ा से भी और कत काठी ये उनको आइसास नहीं था 1971 में ये जो प्रधान मंत्री थे मिल्टन ओबोटे ये सिंगापूर के अपने दौरे पर गए हुए थे राज की ये दौरा था वहाँ दौरे पर गए हुए थे उनके दौरे पर जाने के बाद उनके पीछे में इदी अमीन ने अचानक तखता पलड़ दिया प्रधान मंत्री देश के बाहर है यूगांडा के इदी अमीन जनरल है आर्मी का वो बाहर गया और इदर उसने अपनी जो सेना थी उसको लेका सिर्फ तीन घंटे लगे तो उसको पूरी यूगांडा पर कबजा करने के लिए चुकि आर्मी का जनरल था तीन घंटे में उसने पूरे यूगांडा पर कबजा कर लिया यूगांडा की जो राजधानी कंपाला वहां पर उसकी पूरी सेना जो है वो सड़कों पर मार्च करने लगी 25 जनवरी 1971 यह तारीख थी 25 जनवरी 1971 जब प्राइम मिनिस्टर मिल्टर नोबेटर सिंगापूर में थे और तीन घंटे के अंदर अंदर इसने यूगांडा के सत्ता पे काबिज हो गया और फिर पूरे यूगांडा में बड़े खुशियां भी मनाई गई अब या तो सेना के डर्द से या जो भी हो लेकिन उने लगा कि चलो एक एदी अमीन आया नेशनल बॉक्सिंग चैंपियन है पॉपुलर है तो ये कुछ अच्छा करेगा तो शुरुआत में लोगों को ये घलत फहमी थी इसके बाद एदी अमीन जैसी ही वहां का डिक्टेटर बनता है सत्ता पे काबिज होता है अपना रंग दिखाना शुरू करता है जो भी लोग जो प्राइमिस्टर बेटन और बेटे के विरो जो समर्थक थे उनको एक एक करके इसने मानना शुरू किया जो आर्मी में इसके खलाफ उसे लगा कि जो लोग होंगे उनको एक एक करके मानना शुरू किया और ये अपने आपको वहां पे एक जो इसका फीमस था यूगांडा में ये कहता था लोगों से कि आप मुझे दादा बुलाओ तो लोग इसका दादा बुलाते थे और एक भी चुन-चुन कर यूगांडा में जो भी इसके विरोधी थे उनको इसने मानना शुरू किया अब यहीं से लाशों की गिंती शुरू हो जाती है और कहते हैं कि जब यह नेशनल चैंपियन था उसी वक्त से जब इसने कई ऐसे लोगों को मारा जब यह सेना में था और तब ही इसको आदमकोर बनने कि इसका सलसला भी शुरू हुआ था कई लोगों के यह मास खा जाता था लेकिन यह चर्जाएं अफवाहें तक ही रहें जब यह युगांडा का डिक्रेटर बन गया प्रामिस्टर को हटा कर तो इसके बार फिर यह चीज़ें उठनी शुरू ही कि बहुत सारे लोगों को मारा जाता था और वो उन में से कुछ लोगों के मास खाता था लेकिन इसका कोई सबूत नहीं था उस वक्त तक यह था कि यह सिर्फ अफवाहें हैं पहली बार एक डॉक्टर किबो रिंगोटा इन्हों ने यह विटनेस थे जिनकी वज़ा से दुनिया को पता चला कि हाँ इदी अमीन आदम खौर है डॉक्टर किबो रिंगोटा ने बयान दिया था कहा था कि एक बार वो इदी अमीन के घर पे थे उचुके वो नके डॉक्टर थे तो इदी अमीन को देखना और यह सब चीज़ थी तो बैठने के दौरान आचानक फ्रिज से ये पानी निकालने के लिए इदी अमीन के घर में तो जैसी फ्रिज का दर्वादा खोला तो फ्रिज के अंदर दो नर्मुन सर रखे हुए थे और कुछ इंसानी मास के लोग हिस्से रखे हुए थे तो उनको देख के बड़ अजीब लगा डौक्टर रिंगोटा को और तब उन्होंने फिर वहां के कुछ दूसरे स्टाफ से बात की इदी अमीन के घर के लोग हुए तो उसने कहा इदी अमीन का जो फ्रिज है वो हमेशा इंसानी मास से भरा रहता है और इदी अमीन इसको खा यह बात बड़ी अजीब लगी लेकिन यह पहली बार एक सबूत हाथ में लगा एक डॉक्टर की जरीए इसके अलावा एक और सरकारी डॉक्टर थे उन्होंने यह बयान देता है कि 1975 में 1971 में इसने सत्ता सम्हाली चार साल के बाद युगांडा में सब कुछ चुके यह कबजे में ले रहा था चार साल के बाद वहां के जो चीफ जेस्टिस थे युगांडा के उन्होंने कुछ इदी एमीन के ओर्डर को मानने से इंकार कर दिया तो इदी एमीन को इतना गुस्सा आया कि उसने चीफ जेस्टिस को को मरवा दिया चीफ जेस्टिस की मौत के बाद यह ज डॉक्टर पोस्मॉटम कर रहे थे इसी दौरान में अपने तमाम सुरक्षा कर्मियों के साथ एधी अमीन हॉस्पिटल पर पहुंच जाता है सीधे पोस्माटम टेबल पर आता है और इसके बाद वहां से जितने डॉक्टर थे जो पोस्माटम कर रहे थे वो उनको कहता है कि आप लोग थोड़ देर बाहर जाओ बाहर भेजने के बाद कहते हैं कि चीफस जस्टिस के पोस्माटम रॉटा बॉड़ी को लिए थी चीफस जस्टिस की भी बॉड़ी के कुछ हिस्से को इदियमीन ने खाया ये इस सरकारी डॉक्टर का स्टेटमेंट था इसके बाद ये धीरे-धीरे यगांडा में ये चीज़ tatा फैलने लगी फिर यूगांड़ के बाहर ये बातें अने लगी कि यूगांडा क राजश्पती जो हो आदम होर है तो इसको लेकि कई मुलकों ने अपने वो भी किया कि ये गलत है और यूगांडा में जो जल्म चल रहा था उसके लिए कुछ किया रहा है लेकिन बार बार अरब जो मुल्क थे कुछ जो इसके दोस्त थे उन सब की वज़ा से ये सारी चीज़े दबी रह जाती थी और इस वक्त तक कि ये अफरीका के हिटलर के नाम से मशूर हो चुका था और कहते हैं कि ये जो दौर था अब तक इसी दौर में उसने करीब 5-6 लोग लाख लोगों को मार डाला था इदी अमीन के बारे में एक और चीज़ है कि युगांडा में जो भी खुबसुरा तलगिया होती थी जिसके ओपर इदी अमीन की नजर पढ़ जाए तो फिर वो बच्चती नहीं थी इदी अमीन उनको जबरगस्ती हासिल कर लेता था हाला कि खुद इदी अमीन की उफिशली छे बीवियां थी जिन से पैंतालीस बच्चे थे लेकिन एक ये भी कहते हैं कि उसकी करीब पैंतिस से ज्यादा और उरतों के साथ रिश्टे थे और उनसे सो बच्चे थे लेकिन इसके इलावा और जो बाकी अनफिशल उनकी गिंती किसी को नहीं मालूँ क्योंकि पूरे यगांडा में मशूर था कि जो भी खुबसुरत यगांडा की लड़कियों को औरतों को देखता था वो उनकोट वालेदा था इदी अमीन के जो दूसरी वाइफ थी उसका नाम था के अडोरा चे वाईफ थी उसमें दूसरी के अडोरा को चुक्छुचा है चल रही थी इदा dementia के बारे में कि आदम खोर ये बात उसके कानों तक भी पहुँची और केमीन को इदी अमीन बहुत प्यार भी के घर के लोगों के हिलाज करते थे उनमें से एक डॉक्टर के साथ के अडूरा की महबत हो गई यह बात इदी अमीन को पता चली कहते हैं कि इदी अमीन ने के अडूरा को इस खबर के मिलने के वाद ऐसी मौद दी कि लोग सुनकर जिनका कलेजा काप जाए और साथ में फिर उ दोनों को मार डाला अब यह सारी चीजें चल रही थी इसी दोरान में एक दिन इदी अमीन चुकि वहां पर सक्ता पर तो काबिज हो गया था लेकिन यूगांडा की जो फैनेंशल कंडिशन थी वो लगातार खराब हो रही थी क्योंकि यह सिफ आयाशी मनमर्दी लोगों के कोई काम हो नहीं रहा था तो यूगांडा लगातार गरीबी की तरफ जा रहा था इसी दोरान में उसने एक अचानक एक अनोखा एलान किया और उसने यह कहा कि जो भी उस वक्त यूगांडा में करीब एक लाग हिंदुस्तानी रहते थे जब ब्रेटिस रूल था इंडिया पर तो इस वक्त ब्रेटन बहुत सारे यूगांडा पर भी ब्रेटन की हुकमत थी तो बहुत सारे हिंदुस्तानीयों को ब्रेटिस सरकार अपने साथ यूगांडा ले थी वहाँ पर उनको काम कराने के लिए तो बहुत सारे लोग गये यूगांडा में उनमें से बहुत सा युगांडा में थे और जो बाकी युगांडा की जंता थी वो उनसे जलते थे कि ये लोग बड़े अच्छे पोजिशन पर थे हिंदुस्तानी तो उनकी दौलत उनकी प्रोपर्टी उनकी संपत्ती पर भी इदी अमीन की नजर पड़ गई और उसने चार अगस्त, 4 अगस्त 1972 को अचानक एक एलान किया कि युगांडा के अंदर जितने भी हंदुस्तानी रह रहे हैं, वो उस वक्रीब एक लाग थी ताबादी, उनको तीन महिना 90 दिन का वक्त दिया जाता है, वो तीन महिने के अंदर-अंदर युगांडा खाली कर दे, और य जमा जमाया बर्सों से वहां रह रह रहे हैं, उनका परिवार, फैमिली, बहुत सारे लोगों ने युगांडन से शादी कर ले थी, उनका अपना बिजनेस, तो वजायत की बात है सड़क पे आ जाते, उसको लेके बहुत गुहार लगाईगे लेकिन सुना नहीं, फिर एम्ब जो कोटन कोट में है कि हिदी अमीन कहता था कि मुझे कल रात सपने में खुदा का फरमान मिला है कि इन सारे हिंदुस्तानियों को युगांडा से बाहर निकाल दो, अब इस फरमान को पूरा करने का वक्त आ गया है, युगांडा की संपत्ती पर सिर्फ युगांडा के लो जो अपनी जमी जमाई सब कुछ दुकान, घर, माकान, बिजनेस हमारे हिंदुस्तानी महां से निकले और छोड़कर उनको जाना पड़ा, क्योंकि यह हुख पता, बहुत सारे लोग युगांडा से उस वक्त ब्रेटन चले गया थे, जो हमारे अंडियन थे, और फिर वो व बाहर निकाल दिया गया था, बाकी मुल्क भी जो है, वो खिलाफ थे, उधर अपने जो एक्स, जिस कुर्सी को पर तक कब्जा किया था, जो प्राइमिनिस्टर, वो बाहर रहकर, निर्वासी जिन्दगी जी कर वो भी कोशिश कर थे युगांडा में वापस आने की, लेकि वो कहते हैं कि पाप का घड़ा भर जाता है, तो वैसी हुआ है, इदी अमीन को अपनी ताकत पर थोड़ा घमंड और करनल गदाफी के साथ से थोड़ा सा और भी उसका वो हुआ कि हम बहुत कुछ कर सकते हैं, 30 अक्तूबर 1978 को, मतलब लगबग इसको आठ साल होने वाले थ और उचाता था तंजानिया को भी कबदा करने हैं, और इसमें उसने गदाफी से मदद मागी, गदाफी ने लीविया से अपनी सेना भेजी, और उसके बाद तंजानिया में लड़ाई शुरू हुई, 6 महीने तक लड़ाई चली, लेकिन 6 महीने की इस लड़ाई में तंजा ने बड़ी बहादरी दिखाई उनकी सेना ने बड़ी बहादरी दिखाई छे महीने के बाद उसने कनल गद्धाफी की और इदि-यमीन की सेना को खदेर दिया और 10 अप्रेल 1979 ठीक 8 साल kid आपे दिया मिन के कबजा करने के अंद्ञ से थन्जानिया की से युगांडा में गुझ जाती हैं कंपाला आपका अ으 कब आ कर लेति हैlax कि इदिया मेरines किसी तरह से वहां से जान बजा कर भाग जाता है और बच निकला मुझारा इस वह बड़ी चालाकी bekommt मैंस निकल गया उसको सहारा देते हैं और फिर वो लीविया में ही रहता है। इधर चुके तंजानिया जंग जीट चुकी थी और जो जिनको हटाया था, मिल्टन ओबेटे जो प्राइमिनिस्टर थे यूगांडा के जिनको हटा कर इदी अमीन प्राइब वो बना था वहां का शासक। फिर त गदाफी के पास रहने के बाद फिर ये असी के दशक में एक दो साल गदाफी के पास रहता है। उसके सौधी अरब चला जाता है। तीन को बीमारी के वज़ए से उसकी मौत हो जाती है। मतलब करीब 24 साल बाद जब वहां से यूगांडा से इसको हटाए गया था उसके बाद, तो वहां से आने के बाद इसकी मौत हो जाती है। 2003 में यूगांडा से यूगांडा से के जाने के बार जुशन मनाते हैं और यूगांडा के भलाई के लिए मेता है जुम्स्स हार उटते हैं सिर्फ उस वज़ा से कि एक उसने छे लाक से जादा लोगों को मारा मरवाया दूसरा वो शाहद दुनिया का पहला राश अध्यक्स था राश पती था जो इंसानी मास खाता था जिसे आदम खोर के नाम से बुलाया जाता था और आखरी के जो चौबीस साल थे उसने बड़ी गुमणामी में बिताए साओधी अरब में क्योंकर ये भी था कि उसके दुश्मन बहुत थे तो जड़ा में जहा रहता था उसको बड़ा साओधी जो वहां की रॉयल फैमली है उन लोगों न उसको काफी सुरक्षा भी दी रखी थी और आखर में वो अपनी अब आप से फिर मुलाकात होगी किसी अगली कहानी के साथ तब तक आप लोग अच्य रहें अपने अखाल रखें अपने सुझाओ शिकायते देते रहें और हां शिकायत मत कीज़ेगा आप तमाम लोगों के नोट कर रहा हूं जो भी मेल आ रहे हैं मैं उसका जल्दी जवा और ही मेरी पूरी कोशे सोबी थांकियो वेरे माट